नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे हैं A2Z Process। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों आधार कार्ड में टेंथ और ट्वेल्थ का मार्कशीट से हम क्या-क्या बदल सकते हैं आधार कार्ड में और क्या-क्या नहीं बदल सकते हैं और कैसे हम बदल सकते हैं खुद से घर बैठे अपने मोबाइल या लैपटॉप से, सारा कुछ इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप करके बतलाने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आधार कार्ड में टेंथ और ट्वेल्थ मार्कशीट से हम क्या-क्या बदल सकते हैं और क्या-क्या नहीं बदल सकते हैं और कैसे हम बदल सकते हैं, तो उसके लिए सबसे पहले जो है कि अपना किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर में आपको टाइप करना है UIDAI, उसके बाद सर्च के बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है UIDAI, इस लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आधार कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है और उसके बाद जो कि इस प्रकार से आपको नीचे आना है और एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा update demography data and check status, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आधार कार्ड का न्यू ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है और दोस्तों एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा लॉगिन, लॉगिन के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार के पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है और सबसे पहले इस बॉक्स में अपना आधार नंबर को टाइप करना है और इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में आपको टाइप कर देना है। उसके बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों जो भी आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक होगा उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया जाएगा और उस ओटीपी को इस बॉक्स में आपको टाइप कर देना है। उसके बाद लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन होने के बाद दोस्तों इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने के लिए आपको मिल जाएगा और दोस्तों यहाँ पे देखिए आधार कार्ड का जितना भी सर्विस होगा इस प्रकार से आपको देखने के लिए आपको मिल जाता है। और दोस्तों एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा अपडेट आधार ऑनलाइन, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार का एक पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है और इस पेज में बताया गया है कि आप आधार कार्ड में किस प्रकार से आप अपडेट कर सकते हैं और कितने दिन में अपडेट हो जाता है और कितने रुपए आपको पे करना है, सारा कुछ इस पेज में बताया गया है। तो यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा प्रोसीड टू अपडेट आधार, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार का एक पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है और दोस्तों यहाँ पे देखिए देखने के लिए आपको मिल जाएगा आधार कार्ड में आप क्या अपडेट करना चाहते हैं। तो दोस्तों अगर आप आधार कार्ड में नेम अपडेट करना चाहते हैं तो नेम वाले ऑप्शन को आपको सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ को चेंज करना चाहते हैं तो डेट ऑफ बर्थ वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आधार कार्ड में जेंडर अपडेट करना चाहते हैं तो जेंडर वाले ऑप्शन को आपको सिलेक्ट कर लेना है। अगर आधार कार्ड में एड्रेस अपडेट करना चाहते हैं तो एड्रेस वाले अपडेट वाले सिलेक्ट कर लेना इसको।
और उसके बाद जो है कि प्रोसीड टू अपडेट आधार के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। पर दोस्तों यहाँ पे हमें पता करना है कि टेंथ और ट्वेल्थ मार्कशीट से हम क्या क्या अपडेट कर सकते हैं आधार कार्ड में और क्या क्या अपडेट नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए फर्स्ट जो ऑप्शन दिख रहा है सिलेक्ट करने के लिए नाम, तो क्या हम नाम को जो है कि टेंथ के मार्कशीट या ट्वेल्थ के मार्कशीट से हम अपडेट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो उसके चेक करने के लिए दोस्तों सबसे पहले जो है कि इसको आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद जो कि प्रोसीड टू अपडेट आधार के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से नीचे आना और यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा select valid supporting document type, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से लिस्ट यहाँ पे ओपन हो जाता है कि नेम प्रूफ में आप डॉक्यूमेंट को क्या क्या लगा सकते हैं और क्या क्या नहीं लगा सकते हैं। दोस्तों इस प्रकार से लिस्ट यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों इस लिस्ट में जो है कि टेंथ और ट्वेल्थ का मार्कशीट अपलोड करने के लिए ऑप्शन नहीं दिया गया, यहाँ से हम नहीं अपलोड करने के लिए कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है। तो यानी कहने का मतलब है कि आप जो है कि टेंथ और ट्वेल्थ मार्कशीट से आप जो है कि आधार कार्ड में नेम को चेंज नहीं कर सकते हैं। अब दोस्तों पता करते हैं कि टेंथ और ट्वेल्थ मार्कशीट से डेट ऑफ बर्थ को हम चेंज कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, तो सबसे पहले जो है कि डेट ऑफ बर्थ को आपको सिलेक्ट करना है इस प्रकार से। उसके बाद जो कि आपको देखने के लिए मिल जाएगा प्रोसीड टू अपडेट आधार, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा select valid supporting document type, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से लिस्ट यहाँ पे ओपन हो जाता है कि डेट ऑफ बर्थ में आप क्या क्या अपलोड कर सकते हैं, इस प्रकार से लिस्ट यहाँ पे ओपन हो जाता है। दोस्तों इसमें से सबसे पहले हमें ये पता करना है कि क्या हम आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ को मार्कशीट से हम चेंज कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो दोस्तों सबसे लास्ट में एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा यूनिवर्सिटी board मार्कशीट, यानी कहने के मतलब जो कि आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ को टेंथ या ट्वेल्थ के मार्कशीट से आप अपडेट कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर हम आपको बतला देते हैं कि मार्कशीट से सिर्फ जो है कि डेट ऑफ बर्थ को ही अपडेट कर सकते हैं, नहीं नाम नहीं एड्रेस, ये सारे चीज को अपडेट नहीं कर सकते हैं। सिर्फ जो है कि आप डेट ऑफ बर्थ को ही अपडेट कर सकते हैं। अगर आप आधार कार्ड में नेम चेंज करना चाहते हैं तो दोस्तों एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा, यहाँ पे देखिए टीसी यानी स्कूल ट्रांसफर सर्टिफिकेट से आप जो कि आधार कार्ड में नेम को अपडेट कर सकते हैं और डेट ऑफ बर्थ को भी अपडेट कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि मार्कशीट से जो है कि डेट ऑफ बर्थ को हम कैसे अपडेट कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जो कि लास्ट वाले ऑप्शन जो दिख रहा है इस वाले ऑप्शन को आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और जो आपको आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ रखना है उस डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, न्यू डेट ऑफ बर्थ वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से कैलेंडर ओपन हो जाता है और इसमें से जो है कि आप अपना जो भी डेट ऑफ बर्थ को रखना चाहते हैं आधार कार्ड में यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद दोस्तों मार्कशीट अपलोड करने के लिए आपको क्या करना होगा, view details and upload document के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको यहाँ से डॉक्यूमेंट को अपलोड कर देना है। तो अपलोड करने के लिए दोस्तों कंटिन्यू टू अपलोड के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गैलरी को सिलेक्ट करना होगा, जिस गैलरी में आप रखे हुए हैं यहाँ से आपको अपलोड कर देना है। और दोस्तों डॉक्यूमेंट का साइज जो है कि एक एमबी से कम और पीडीएफ में होना चाहिए। और जैसे आप लोड करते हैं तो दोस्तों इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिला ग्रीन सौ परसेंट सही। तो यहाँ पे आप समझिए कि आप जो भी डॉक्यूमेंट बनाए आपका बिल्कुल सही है। उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे एक नोटिफिकेशन शो हो जाता है और यहाँ पे बताया गया है कि आप एक बार सही तरीके से आप यहाँ पे चेक कर लें, फिर आप दोबारा से चेंज नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आपका सब सही है, डेट ऑफ बर्थ सही है, तो ओके के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस दोनों बॉक्स पे आपको टिक आउट करना है इस प्रकार से। उसके बाद जो कि नेक्स्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार का एक पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है और दोस्तों यहाँ पे बताया गया कि आपको ऑनलाइन पे करना होगा पचास रुपया। तो ऑनलाइन पे करने के लिए इस बॉक्स पे आपको टिक आउट करना है और टिक आउट करने के बाद एक ऑप्शन देखने के लिए मिला मेक पेमेंट, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों पेमेंट करने के लिए यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया, चार ऑप्शन से आप पेमेंट कर सकते हैं। और जैसे आप पेमेंट यहाँ से कर देते हैं वैसे जो कि आपको एक रिसीविंग मिल जाएगा और रिसीविंग मिलने के बाद जो कि उसको स्क्रीनशॉट या फिर पीडीएफ में डाउनलोड करके आप रख लीजिए। और उसके बाद जो है कि आधार कार्ड में आपका डेट ऑफ बर्थ को चेंज कर दिया जाएगा। तो इस प्रकार से जो है कि आप मार्कशीट से जो है कि डेट ऑफ बर्थ को चेंज कर सकते हैं आधार कार्ड में। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन घंटे को भी प्रेस कर लीजिएगा।